गर्मी के दिनों में जब आपका किचन में काम करने का मन नहीं होता है और कभी-कभी ऐसा होता है कि आप कद्दू, तुरई, लौकी खाकर सभी कुछ खाकर एकदम बोर हो चुके होते हैं और अगर घर में कोई भी सब्जी ना हो, ना प्याज, ना टमाटर, ना आलू, तो बस आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। हरी मिर्च ना हो ना तो वो आप पड़ोसी से ले सकते हैं। तो यहाँ देखिए हरी मिर्च को हमें क्या करना है, एकदम बारीक काट लेना है। तो मैंने दो हरी मिर्च को एकदम बारीक काट लिया है और इसी के साथ यहाँ गेहूँ का आटा लिया है। गेहूँ के आटे में हम डालेंगे ये हरी मिर्च और हाँ ये मैंने ली है कुटी हुई काली मिर्च। तो काली मिर्च जो है ना एकदम फ्रेश कुटे, 10 से 12 दानी काली मिर्च के मैंने फ्रेशली कूट लिए हैं। इसमें डाला है नमक, कलौंजी और साथ में डालेंगे अजवाइन। तो अजवाइन को इस तरह से लेकर हाथों से रगड़ते रगड़ते हुए डालें तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर और टेस्ट आता है। तो यहाँ इन सभी चीज़ों को हमें क्या करना है ना, बिल्कुल अच्छी तरह से मिला लेना है। तो ना तो ये पूड़ी है, ना तो ये पराठा है और ना ही तो ये रोटी है। हाँ मगर ये है कुछ डिफरेंट स्टाइल की रोटी, विलेज स्टाइल रोटी जिसको अक्खी रोटी बोला जाता है। और ये जो है ना इसको सेकने का तरीका बिल्कुल ही अलग है। तो आ, दूध को दूध के साथ हमने आटा लगा लिया है। कोशिश करें दूध के साथ लगाएं, अगर दूध ना हो तो पानी भी चलेगा। यहाँ देखिए इसका हमें सख्त आटा लगाना है। एक चम्मच घी डालकर आटे को फिर से एक बार मरद लिया है और पाँच मिनट का आटे को रेस्ट देने के बाद यहाँ देखिए इसको मैंने बेल लिया है थोड़ा सा मोटा मोटा। तो इसी तरह की मोटी मोटी रोटियाँ बेलनी है, बहुत मोटी नहीं होनी चाहिए। हाँ तो यहाँ देखिए इसको बेलने के बाद गरम तवे पे हमें इसको दोनों तरफ से सेकना है। हमें इसे दोनों तरफ से तब तक सेकना है ना जब तक इस तरह से आपको ये जो ब्राउन मार्क्स दिख रहे हैं ना उस तरह के ब्राउन मार्क्स ना दिखने लगें। अब जैसे ही दोनों तरफ ब्राउन मार्क्स इस तरह से हो जाएंगे तब हम क्या करेंगे, लेंगे एक कॉटन का कपड़ा या सूती कपड़ा ले लें और इस तरह से हमें दबाते हुए अच्छी तरह से दोनों तरफ रोटियों को सेक लेना है। तो ये देखिए मेरी रोटियां बिल्कुल अच्छी तरह से सिक गई हैं, अंदर तक ये बिल्कुल पक चुकी हैं। अगर आप मध्यम लो फ्लेम पर से मध्यम फ्लेम पर इनको सेकेंगे ना तो ये एकदम अंदर तक पक जाएंगी। हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी ना सेकें। और उसके बाद इसको हम खुले आग पर अच्छी तरह से पलट पलट कर सेक लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर इसको खुले आग पर मैंने अच्छी तरह से सेक लिया है और यहाँ हमारी ये वाली रोटी तैयार है। तो ये जो अक्खी रोटी है ना इसको खाने के लिए कुछ भी नहीं चाहिए। आपके पास अगर सफ़ेद मक्खन या घी है तो बस उसको लगाओ और इस रोटी को आप गर्मा गर्म रोटी को एंजॉय कर सकते हो सिर्फ दही के साथ या तो चाय के साथ। तो यहाँ अभी गर्मी का मौसम है तो ये देखिए मैंने दही में थोड़ी सी गुड़ डाली और एंजॉय किया। तो बनाओ, खाओ, एंजॉय करो।